नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, अगर आपने भी H P L T commission 2021 की परीक्षा 28 नवंबर 2021 को दी है तो ये वाला वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि एक दिन पहले ही आयोग ने हमारी जो LT commission 2021 की आंसर की रिलीज़ कर दी है, जिसमें आप देखेंगे लगभग 9 से 10 प्रश्न ऐसे थे जिन पर आप अपनी आपत्ति दर्ज कर सकते हैं जो आयोग के द्वारा उसके गलत आंसर बताए गए हैं। तो ये वाला वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और अगर आपने अभी तक दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके की बेहतर और महत्वपूर्ण जानकारी आपको हम देते रहते हैं। नहीं तो हम यूँ ही मिलेंगे आपको फिर स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। यहाँ पर देखिए दिखा गया है how to claim, कि आप क्लेम कैसे कर सकते हैं। देखिए, आपको क्लेम क्यों करना चाहिए ये चीज़ समझना पहले बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपकी परीक्षा बहुत ही अच्छी हुई है, या यूँ कहें कि आपके चांसेस आपको लग रहा है कि अगर वो प्रश्न आपके कहीं ना कहीं ठीक हो जाते हैं तो आपका स्कोर बहुत अच्छा रहेगा और आप इवैल्यूएशन तक पहुंच सकते हैं, तो डेफिनेटली आपको क्लेम करना चाहिए। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो ये सोच रहे हैं कि अगर हम क्लेम नहीं करेंगे तो दूसरा कोई कर लेगा तो शायद हमें उसके मार्क्स मिल जाएं। तो मैं इतना ही आपको कहूँगा कि रिस्क नहीं लेना है। हो सकता है जिस तरीके से यूजीसी नेट में आपने देखते हैं, आप देखते हैं कि जो बच्चा आपका सिर्फ क्लेम करता है उसी को ही आंसर दिया जाता है या उसी को ही मार्क्स मिलते हैं। हालांकि एच पी पी एस सी में अभी फ़िलहाल ऐसा नहीं है, H P S S C में, लेकिन फिर भी आपको अपनी तैयारियां जो हैं वो सही रखनी है। जो आपके एंड में है हो सकता है उसको आपको ज़रूर करना चाहिए। आगे मैं आपको विस्तार से बताऊंगा कि किस तरीके से आपने एप्लीकेशन लिखनी है, कैसे आप क्लेम करेंगे, कौन सा राइट आंसर है, कौन सा आपका रॉन्ग आंसर है, है ना, और आयोग ने क्या दिया है उसको भी आपको मेंशन करना है। ये सारी चीज़ें मैं आगे आपको बताने जा रहा हूँ। लेकिन पहले मैं ये चीज़ ज़रूर कहूँगा कि अगर आपके साथ ऐसी सिचुएशन है, दस प्रश्न कम नहीं होते हैं। हालांकि हो सकता है कईयों के आपको कॉमन मार्क्स मिलेंगे, लेकिन कुछ एक प्रश्न ऐसे हैं जिनसे आपको एज मिल सकता है, तो आपको डेफिनेटली यहाँ पर ये जो आपका क्लेम वाला ये है ये ज़रूर करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि कौन-कौन से ऐसे प्रश्न थे जिन पर आपको क्लेम करना चाहिए और जो सच में ही कहीं ना कहीं आयोग के द्वारा गलत बताए गए हैं। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले देखिए, जो डी सीरीज़ का क्वेश्चन पेपर मेरे पास था उसमें जो प्रश्न थे, प्रश्न संख्या ट्वेंटी थर्ड थी, उसमें ये लिखा गया था कि सती प्रथा को किस मुगल शासक ने रोकने का प्रयास किया। तो देखिए इसका जो सही आंसर होना चाहिए था अकबर होना चाहिए था, लेकिन आप देखेंगे आंसर की में इसका जो सही आंसर दिया गया है वो औरंगजेब को दिया गया है। और इस का जो आंसर रहेगा आपकी सही आंसर जो होना चाहिए औरंगजेब होना चाहिए, सॉरी आपका अकबर होना चाहिए। और इसका रेफरेंस आपको कहाँ से मिलेगा ये चीज़ भी मैं आपको साथ साथ यहाँ पर बताता रहूँगा। अगर आपके पास रेफरेंस नहीं है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए Whatsapp no के जरिए हमसे जुड़ सकते हैं, वहाँ पर हम आपको प्रोवाइड करवाने की पूरी कोशिश करेंगे कि कहाँ से आपको इसका रेफरेंस भी मिल जाएगा।
तो देखिए इसका रेफरेंस मैं यहाँ से आपको बता दूँ, अगर आपके पास लूसेंट जीके की जो बुक है सामान्य ज्ञान की, उसका जो पेज नंबर फोर्टी है उसको आप देखिए, वहाँ पर बाकायदा नोट करके लिखा गया है कि कब ये आपका जो अकबर ने क्या है सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। पहला प्रश्न है ट्वेंटी थर्ड प्रश्न नंबर डी सीरीज का। बाकी आपके पास जो भी सीरीज है आप वहाँ से इसको अपने प्रश्न को देख लीजिए। दूसरे नंबर पर प्रश्न था फोर्टी वन क्वेश्चन, तो शताब्दी में कौन सा समास है? लास्ट ईयर भी इस तरीके का प्रश्न पूछा गया था और बाद में वो डिलीट करना पड़ा था। और एक और चीज़ भी रही कि इस बारी के पेपर में आप देखेंगे बहुत सारे प्रश्न पिछली बारी के जो थे रिपीट हुए हैं और पैटर्न भी लगभग लगभग वैसा ही रहा है और उन्हीं प्रश्नों में वही आंसर दिए हैं जो पिछली बारी पहले सही किए थे और बाद में वो हटा दिए गए थे। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। शताब्दी में जो समास होना चाहिए था वो वैसे द्विगु समास होता है, अगर इसको होता भी चाहिए था तो द्वंद्व आपका बहुव्रीहि और दूसरा हो सकता था ये आपका बहुव्रीहि और कर्मधारय, लेकिन यहाँ पर कुछ अलग इसका आंसर दिया गया है। तो ये वाला प्रश्न भी आपको अगर कहीं पर किसी बुक में मिलता है, हालाँकि ये तो मैं समझता हूँ इसको कट, कट जाएगा ये प्रश्न वैसे, लेकिन अगर फिर भी आपको लगता है कि आपको रेफरेंस देना है तो इसके लिए भी आप रेफरेंस ढूँढने की कोशिश ज़रूर कीजिए। कब तक आपने रेफरेंस दे सकते हैं आप, या यूँ कहें कब तक आप जो है claim कर सकते हैं, ये मैं आगे डिटेल में आपको बताऊंगा। नेक्स्ट आता है यहाँ पर देखिए फोर्टी नाइन्थ जो क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य इतिहास का काल विभाजन का प्रथम प्रयास किसने किया है? साहित्य इतिहास के काल विभाजन का जो प्रथम प्रयास किया है ये हम सब लोग जानते हैं जॉर्ज ग्रियर्सन ने। The modern vernacular literature of Hindustan इनकी एक प्रसिद्ध रचना रही है, हिंदी साहित्य इतिहास का ग्रंथ रहा है इनका साहित्य इतिहास लेखन में, उसमें आपको ये चीज़ मिल जाएगी। अगर आपके पास यूजीसी नेट की बुक है तो उसमें आपको ये चीज़ मिल जाएगी। अगर आपको नहीं है मालूम तो आप इसके लिए भी हमें कर सकते हैं, कमेंट करके बता सकते हैं। तो दृष्टि आईएएस के जो राइटर रहे हैं उनकी एक बुक आती है दृष्टि की ही यूजीसी नेट के लिए, उसमें आपको ये चीज़ अच्छे से मिल जाएगी। लेकिन दूसरी चीज़ आप देखेंगे कि ये बहुत कॉमन सा प्रश्न है, यहाँ पर इसका आंसर उन्होंने मिश्र बंधु दिया है। हालांकि मिश्र बंधु ने कालक्रमानुसार काल विभाजन किया है, ठीक है, लेकिन सबसे पहले जो ये प्रयास किया गया था, प्रश्न पूछा गया था कि प्रथम प्रयास किसने किया है, तो ये जॉर्ज ग्रियर्सन ने किया है। ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी थी, मतलब आप इसको claim कर सकते हैं, किसी भी बुक में ये आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए माधवनल कामकंदला। तो जितने भी राइटर थे सबके सब ने माधवनल कामकंदला शीर्षक से लिखी है और ये मैंने अपनी पहली वाली वीडियो में भी बात बता दी थी। इसके लिए आपको रेफरेंस कहाँ मिलेगा, जो डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास रहा है वहाँ से आपको ये चीज़ दिखेगी। एक सौ अट्ठावन और एक सौ उनसठ पेज में आप इस प्रश्न को ढूंढ सकते हैं। माधवनल कामकंदला कुशल राय की भी रही है और आपके जो आलम की रचना भी रही है, साथ ही साथ वहाँ पर गणपति की बताई गई है, तो उन्होंने भी माधवनल कामकंदला शीर्षक से ये रचना रची है, तो इस पर भी claim किया जा सकता है और हो सके तो ये प्रश्न भी कट हो सकता है।
नेक्स्ट प्रश्न आता है कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख। तो ये प्रश्न तो हर एक बुक में मिलता ही मिलता है। लास्ट टाइम ऋग्वेद इसका आंसर सही कर दिया गया था, है ना। इस बार ब्रह्मचरित फिर से दिया गया है और बाद में मुझे लगता है फिर से ऋग्वेद की ओर ही जाएंगे। क्लेम करना आपके लिए जरूरी है, ठीक है। तो इस प्रश्न को भी आप क्लेम कर सकते हैं। फिर आता है माधव हम परिणाम निराला पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्ति विद्यापति की थी और विद्यापति भी विकल्प में कहीं भी नहीं रहा। जो पचपनवां जो क्वेश्चन नंबर था देखिए, इसमें भी आपको ये गलत बताया गया था, कोई भी आंसर उसमें नहीं था। तो हालांकि हमने सूरदास इसका बताया था, लेकिन यहाँ पर इसका जो सही आंसर था वो था आपका विद्यापति। तो विद्यापति की ये प्रसिद्ध पंक्ति है। लूसेंट सामान्य हिंदी की जो बुक है उसमें ये चीज़ें आपको मिल जाएगी। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जिस भी बुक का आप रेफरेंस देंगे उस बुक का I S B N number होना बहुत ज़रूरी है। फिर चाहे वो आपकी हेल्प बुक है या फिर आपकी कोई रेफरेंस बुक ही है, लेकिन I S B N number आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास वो नहीं है तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। हालांकि फिर भी अगर आप बिना I S B N number के देना दे, दे रहे हैं या कहीं नहीं मिल पाता है तो आप गाइड बुक का रेफरेंस भी दे सकते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप उनका रेफरेंस नहीं दे सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, देखिए इसके अलावा और भी प्रश्न हैं जिन पर क्लेम हो सकता था। देखिए यहाँ पर एक मिनट आगे हो गया, मैं इसको देख लेता हूँ फिर से। यहाँ पर एटी एट्थ जो क्वेश्चन था, देखिए भारत में टीवी कार्यक्रम कब से प्रारंभ हुआ, तो ये था आपका 1959, जबकि उसमें बताया गया है 56। तो ये प्रश्न भी इसको हम क्लेम कर सकते हैं। मैं अभी इस क्वेश्चन को हालांकि फिलहाल ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं, अगर सही तरीके से मिल जाता है नेट में तो 1956 ही शो कर रहा है, लेकिन फिर भी इस प्रश्न को एक बार आप जरूर देख लें क्या इस पर क्लेम हो सकता है या नहीं हो सकता। अगर होगा तो आप अपनी जो वेबसाइट है उसका जहां से आपको ये मिल रहा है उसका लिंक भी आप दे सकते हैं लिख के टाइप करके। नेक्स्ट आता है देखिए किस अनुप्रास में अन्वय से अर्थ में चमत्कार पैदा होता है, तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए था यह था लाटानुप्रास, जबकि वहां पर अंत्यानुप्रास दिया गया है। तो इसके लिए रेफरेंस आपको कहाँ से मिलेगा, ये मिलेगा आपको एच जी पब्लिकेशन का जो व्याकरण आता है, व्याकरण भारती नाम से एक व्याकरण रहता है, है ना, तो वहां से आपको ये चीज़ मिल जाएगी पृष्ठ संख्या 377 में, किस अनुप्रास में अन्वय से अर्थ में चमत्कार पैदा होता है, तो ये रहेगा लाटानुप्रास, ये था इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी लास्ट टाइम पूछा गया था और सेम वही चीज़ वहां भी पहले रूपवाद में दिखा, बाद में बिंबवाद किया गया, और यही चीज़ हालांकि हमने पहले ही बता दिया था कि आपके किसके अंतर्गत आते हैं। इसके लिए जो आपको रेफरेंस मिलेगा देखिए यहाँ पर जो रूपवादी रहे हैं ये सस्यूर, शोकोलोवस्की, रोमन याकबसन रूपवादी रहे हैं, और इसके लिए भी आपको जो मैंने यूजीसी नेट की बुक बताई है पृष्ठ संख्या आपका पाँच सौ तैंतालीस या तीन सौ तैंतालीस के आसपास है, जो मुझे अभी ध्यान नहीं आ रहा है कि किस में है ये रेफरेंस, तो इसके लिए भी आप रेफरेंस हमसे ले सकते हैं। बहुत ही कॉमन सा प्रश्न है ये, लास्ट टाइम भी पूछा गया था और इस टाइम इस बार भी इन्होंने यही गलती फिर से आयोग से हुई है, तो आप इस पर भी ज़रूर क्लेम कीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये और हर बार पूछा जाता रहा है। अगला जो प्रश्न आता है देखिए, सुकरात के पिता का नाम क्या था? तो सुकरात के पिता का नाम देखिए जो सही आंसर की में आंसर दिया गया था वो था एरिस्टोन, जबकि एरिस्टोन जो पिता रहे वो रहे प्लेटो के पिता।
और ये प्रश्न भी आपका कट हो सकता है क्योंकि विकल्प में कहीं भी जो इनके पिता का नाम था, देखिए सोफ्रोनिस्कस था, जो सुकरात के पिता थे, वो विकल्प में नहीं दिया गया था, तो विकल्प नंबर डी इसका सही आंसर था। तो ये कुल मिला के लगभग आपके दस प्रश्न ऐसे हैं जिन पर आप क्या है क्लेम कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको लगता है किसी और प्रश्न भी आपको क्लेम करना चाहिए या उस पर कुछ गलती हुई है, मेरी जानकारी के अनुसार जो मुझे लगा कि ये वाले क्वेश्चन जो हैं इन पर क्लेम हो सकता है और जो जायज़ है जो आपको करना चाहिए, है ना। इसके अलावा एक और प्रश्न था शायद जिसका आंसर वाकाटक था या राष्ट्रकूट था, उसका अभी ध्यान नहीं आ रहा है मुझे एग्जैक्ट कि क्या था उसमें, तो उसको आप एक बार ज़रूर देख लीजिए। अगर आपको लगता है कि उस पर भी क्लेम किया जा सकता है तो आप वो भी क्लेम ज़रूर कीजिए। क्लेम करना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि अगर आप क्लेम नहीं करते हैं, सब लोग ऐसा ही सोचेंगे कि मैं अगर नहीं करूँगा कोई दूसरा कर लेगा, दूसरा ये सोचेगा कोई तीसरा कर लेगा। ऐसे में आप देखेंगे एक तो परीक्षा ही बहुत कम लोगों ने दी है, चार हज़ार लोगों ने अप्लाई किया था, उसमें से बहुत कम लोग पहुँचे थे अपने सेंटर तक। मतलब बहुत सारे लोग ये सोच रहे हैं कि चार सीटें हैं या नौ सीट्स हैं तो हमारा हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता है, वो एक लॉटरी है। लेकिन अपनी ओर से अगर आप अच्छे तरीके से आगे इसको करेंगे तो डेफिनेटली मैं समझता हूँ कि आप इसमें थोड़ा इंटरेस्ट दिखाइए तो डेफिनेटली आपके लिए ये सही हो सकती है ये चीज़। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप यहाँ पर देखिए, ये जो प्रेस विज्ञप्ति आई है, है ना, जहाँ से आपकी ये जो आंसर की थी कब रिलीज़ हुई थी, अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार को एग्ज़ाम हुआ था एंड एक दिन पहले ही ये आपके साथ पहुँची है कि ये जो आंसर की है यहाँ लिखा गया है, लिखिए निम्न दर्शाई गई अस्थायी उत्तर कुंजी। हालांकि इसके नीचे जो आंसर की थी वो थी, मैंने ऊपर वाली जो चीज़ें हैं कि आप कब तक इसको मैं क्लेम कर सकते हैं वो चीज़ आपको बताने जा रहा हूँ कि अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को आयोजित हुआ था आपका लैंग्वेज टीचर का ये कमीशन का पेपर। यदि अभ्यर्थियों को उत्तर कुंजी के संदर्भ में कोई आपत्ति हो तो वे लिखित साक्ष्यों, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ के साथ आयोग कार्यालय में व्यक्तिगत तौर पर अथवा डाक द्वारा अपनी आपत्तियां प्रेषित कर सकते हैं। देखिए आप खुद भी वहां पर जा सकते हैं आयोग, और साथ ही साथ आप क्या कर सकते हैं, आप जो है डाक के जरिए भी दे सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप जो है सिंपली वहाँ पर आपको हार्ड कॉपी मतलब वहीं जाके ही देना, ऐसा नहीं है, आप इसको घर से भी भेज सकते हैं। आयोग के निर्णय के अनुसार ईमेल द्वारा भी प्रेषित आपत्तियां जो स्वीकार नहीं होंगी, आप ईमेल नहीं कर सकते। आयोग कार्यालय में छः बारह दो हज़ार इक्कीस साय पाँच बजे तक आपत्तियां विचारणीय होंगी। मतलब अगर शाम छः बजे तक वहाँ पर पाँच बजे तक भेज देते हैं छः तारीख तक, तो डेफिनेटली आपकी जो एक्सेप्ट की जाएंगी। आपत्तियां दर्ज करते समय अभ्यर्थी पदनाम, पद कोड, अनुक्रमांक, अपनी प्रश्न पुस्तिका क्वेश्चन बुकलेट की जो सीरीज़ है वो अवश्य इंगित करनी है आपने। आगे हमने इसका पूरा फॉर्मेट रखा है एप्लीकेशन के जरिए कि किस तरीके से आप लिखेंगे, वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन किस तरीके से आपने लिखनी है, हालांकि ये लास्ट टाइम भी मैंने आपको बता दी थी, तो इस बारी यहाँ पर देखिए to the controller of examination H P S S C Hamirpur, new Pakpattoh, district Hamirpur, H P, फिर इनका जो पिन नंबर है वो सही से आपने लिखना है।
और सब्जेक्ट है आपका application regarding objection of answer key for the post of language teacher commission, post code nine one nine D series का मेरे पास है, आपके पास जो भी सीरीज़ है उसको आप देख लीजिए, है ना। फिर आपने सिंपली यहाँ पर देखिए करना कैसे है इसको, ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए ये कह रहा है कि सबसे पहले आपको कितने कॉलम बनाने हैं, सीरियल नंबर का एक कॉलम बन जाएगा, क्वेश्चन नंबर जो आपने claim करना है, फिर आंसर आपने claim <clears throat> जो अभी पुरानी की है उसका आंसर क्या था वो आपको बताना है, फिर आपने अपना जो राइट आंसर है वो देना है, फिर जिस बुक से आपने रेफरेंस लिया है उस बुक का नाम यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। इसको आप हैंड रिटन में भी लिख सकते हैं, हाथ से लिख के भी आप इसको कर सकते हैं, और जितना बड़ा आप कॉलम बना सकते हैं इसको अपनी सुविधा अनुसार वो बनाते रहिए। फिर उस बुक का I S B N number आपको ज़रूर से याद रखना है कि I S B N number क्या है। हर एक बुक में आपको पहले और दूसरे पेज में I S B N number ज़रूर मिलता है, वहाँ से आप इसको देखिए। फिर उसी बुक का पेज नंबर आपको लगा देना है, बाकायदा उस पेज को आप अंडरलाइन करके दे देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसकी फ़ोटोकॉपी भी आपको साथ में अटैच करनी है, ये चीज़ आपने कर लेनी है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर देखिए हमारे पास जैसे प्रश्न था काल विभाजन को लेकर के पूछा गया था, तो उसमें आंसर जो था वो मिश्र बंधु सी दिया गया था। क्वेश्चन नंबर संख्या थी उसकी डी सीरीज़ की, मान लीजिए उसका जो प्रश्न संख्या थी फोर्टी नाइन्थ, तो आपने यहाँ पर फोर्टी नाइन लिख देना पहले कॉलम में। आंसर की के अकॉर्डिंग जो की के अकॉर्डिंग जो आंसर था वो क्या था, वो था आपका सी, लेकिन राइट क्या था, राइट था आपका डी। यहाँ पर आपने बुक नेम लिख दिया, यहाँ पर आपने क्या लिखा, आगे आपने लिख दिया, मान लीजिए आपका बुक है हिंदी वस्तुनिष्ठ हिंदी साहित्य का इतिहास, ठीक है, ये आपने बुक नेम यहाँ पर लिख दिया। फिर उसका I S B N number जो भी है वन टू थ्री है ना, उसको लिख दीजिए। फिर पेज नंबर चालीस, ये आपने इस तरीके से इसको लिख दिया, ठीक है। ऐसे ही करके आपने जितने भी दूसरा नंबर क्रम संख्या दो डाल देनी है, क्वेश्चन नंबर जो आपका है वही आपको डालना है। वैसे वैसे जब आप इसको कंप्लीट कर लेंगे, लास्ट में समअप करके इसको देखिए यहाँ पर आपने क्या लिखना है, पदनाम, यहाँ नेम से मतलब है अपना नाम भी लिख सकते हैं, साथ में आप पदनाम भी लिख सकते हैं, ठीक है, वो चीज़। नेक्स्ट है रोल नंबर, आपका जो रोल नंबर है वो आपको सही तरीके से लिखना है। एंड आपका जो पोस्ट कोड है इसको आप देख लीजिए नौ सौ उन्नीस ही है या कुछ और है, मेरे अनुसार तो नौ सौ उन्नीस ही था शायद। एंड जिस दिन आप भेजेंगे उस दिन को आपने ये पोस्ट, पोस्ट करने से पहले वाली डेट या पोस्ट करने वाली डेट जो आपने यहाँ पर डाल देनी है। तो छः तारीख से पहले पहले आप ये सारी चीज़ें करके अपने जो आपत्तियाँ हैं उनको दर्ज कर सकते हैं और अपना जो सही आंसर है वो आयोग को भेज सकते हैं। तो ये थे थोड़ा सा हल्का सा प्रोसेस जो आप सब लोगों को करने की ज़रूरत है। And wish you all the very best. I hope आप सब लोगों को ये चीज़ ज़रूर करनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि हमारा ये प्रयास आपके लिए उपयोगी साबित हुआ है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि इस तरीके की जानकारी जो है वो आपके पास नहीं रहनी चाहिए, सब तक पहुंचनी चाहिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी बेहतर चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।